Hello my dear students, a very warm welcome to my YouTube channel SnKiPathshala. बच्चों, आज की वीडियो का टॉपिक है एक पोएम जिसका नाम है The Little Plant. ये पोएम बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही अच्छी भी है। इससे आपको जानने के लिए बहुत कुछ मिलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर हम एक और चीज़ जानेंगे, साइंस, साइंटिफिक टर्म यहाँ पर एक यूज़ किया गया है जिसका नाम है फोटोसिंथेसिस, उसके बारे में भी यहाँ हम समझने वाले हैं। तो जो पोएम है उसके लेखक का नाम है Kate Louise Brown, जो आपको नीचे मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर इनका नाम दिया हुआ है Kate Louise Brown, और ये है Little Plant. जो पोएम है उसका नाम है The Little Plant, यानी कि छोटा सा पौधा। मैं इसको पढ़ता हुआ जाऊंगा और आपको समझाता हुआ जाऊंगा। आप सबको ध्यान रखना है, वर्ड को नोट डाउन करना है और मेरे साथ इसके प्रोनाउंसिएशन पर भी आपको ध्यान रखना है। Okay, so let's start. So The Little Plant is written by Kate Louise Brown. पहले थोड़ा सा Kate Louise Brown के बारे में जानते हैं। तो हमारी जो राइटर हैं उनका नाम है Kate Louise Brown. वह एक ऑथर हैं, साथ ही साथ वो बच्चों के टीचर मीन्स एजुकेटर भी हैं, यानी बच्चों को पढ़ाती हैं, एजुकेट करती हैं। उन्होंने पोएम्स, सॉन्ग्स, मैगजीन्स आदि कई आर्टिकल्स लिखे हैं। मैंने पोएम्स भी लिखा है, गाने को भी लिखी हैं और मैगजीन में कई आर्टिकल्स भी लिखी हैं। इनका जन्म यूनाइटेड स्टेट्स में 8 मई पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। इनकी जो पोएम होती है वो बच्चों के लिए ही होती है और काफ़ी इंटरेस्टिंग होती है। अभी जो पोएम मैं पढ़ने वाला हूँ इसमें भी हमें बच्चे के बा-, बारे में जानकारी मिलेगी। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं और समझना इसको। हमारे पोएम का नाम है The Little Plant, यानी कि छोटा सा नन्हा सा पौधा। In the heart of a seed buried deep so deep, a tiny plant lay fast asleep. Wake, said the sunshine, and creep to the light. Wake, said the voice of the raindrops bright. The little plant heard, and it rose to see what the wonderful outside world might be. Registration मैंने कर दिया, मैंने इसको पढ़ के सुना दिया आपको। अब मैं इसको समझाना स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, in the heart of a seed, इसका मतलब होता है कि बीज के सेंटर में, हार्ट मतलब हो गया दिल, यानी मध्य में, सेंटर में जब एक बीज को बोया जाता है, बरीड का मतलब होता है दफनाया जाना, यहाँ पर होगा जमीन के अंदर गाड़ा जाना। जब एक बीज को डीप सो डीप माने जमीन के अंदर बरीड किया जाता है, गाड़ा जाता है, तो उसके हार्ट के भीतर क्या होता है, सीड के हार्ट के भीतर अ टाइनी प्लांट होता है, माने एक छोटा सा पौधा होता है, ठीक है। अभी वो स्प्राउट नहीं हुआ है, अभी वो निकला नहीं है, ठीक है। तो यहाँ बताया जा रहा है कि जब एक बीज को रोपने की प्रक्रिया, तो पहला हम लोग उसको जमीन में रोप देते हैं, ठीक है। उसके बाद चलते हैं पहला स्टेंजा के बाद सेकंड में।
ले फास्ट स्लीप, सॉरी यहाँ कंप्लीट हो गया। ले फास्ट स्लीप का मतलब हो गया सोया हुआ है बहुत ही गहरी नींद में। तो एक बीज के अंदर एक नन्हा सा पौधा सो रहा है जो जमीन के अभी अंदर है, यानी कि यहाँ पर स्प्राउटिंग ऑफ द, अ, सीड के बारे में बात हो रहा है कि कब उस सीड से नया पौधा निकलेगा जमीन में, उसको गाड़ने के बाद यानी रोपने के बाद। Wake said the sunshine, wake माने जग जाओ, सेड the sunshine, sunshine का मतलब होता है सूर्य की रोशनी, ठीक है, सूर्य का प्रकाश। And creep to the light, हम जानते हैं कि पौधों में गति होती है फोटोट्रॉपिक, तो उसी में बोल रहे हैं कि मतलब प्रकाशानुवर्ती गति, प्रकाश की दिशा में बढ़ने की उनकी गति होती है। तो बोला, बता रहा है कि वेक सेड द सनशाइन, सूर्य की प्रकाश जो है वो कहती है कि वेक जग जाओ, and creep to the light, और प्रकाश की दिशा में बढ़ो। Wake said the voice of the rain drops bright, साथ में जब बादल चमकते हैं, बिजलियां पड़ती है, यानी कि यहाँ बात हो रहा है पानी का, तो यहाँ से जब पानी पड़ेगा इस पर, पौधे पर, बीज पर, तो क्या होता है, वो कहता है कि वेक जग जाओ, ठीक है। और साथ में किसकी आवाज़ होती है वो, रेन ड्रॉप्स ब्राइट मतलब चमकती हुई वर्षा की बूंदों की, रेन ड्रॉप्स का मतलब वर्षा की बूंदें। The little plant heard, little plant वो छोटा सा पौधा सुनता है, एक्चुअली छोटा सा पौधा नहीं बोल सकते हम, कह सकते हैं बीज के अंदर का स्प्राउट होने वाला पौधा, ठीक है, जो बीज से निकलने वाला है वो। The little plant heard यानी सुना, एंड it रोज और यह बढ़ा, टू सी देखने के लिए, व्हाट द वंडरफुल, वंडरफुल मतलब आश्चर्यजनक, है ना, beautiful, extremely amazing, what the wonderful outside यानी बाहर का वर्ल्ड माइट बी, वर्ल्ड मतलब दुनिया हो सकती है। देखिए ये फ्री वर्स में लिखा गया है, तो आपको मैं अभी यहाँ लिटरेरी डिवाइस को नहीं समझाने वाला हूँ क्योंकि बच्चों की पोएम है और इसमें उनको लिटरेरी डिवाइसेस को समझाना सही नहीं है क्योंकि उन्हें समझ में आएगी नहीं। फिलहाल हम इसके बारे में और थोड़ा सा जानेंगे कि यहाँ एक्चुअली ये पोएम बताती किसको है। तो मैं आपको बताता हूँ कि एक पौधा जो होता है उसको बड़ा होने के लिए, एक बीज को अंकुरित होकर के एक पौधे में परिवर्तित होने के लिए जिन भी प्रक्रियाओं की आवश्यकता होती है उनको हम कहते हैं क्या, कि इस तरह से हमारा पौधा बड़ा हुआ है। जैसे कि एक पौधे को बड़-, बड़े होने के लिए प्रकाश की आवश्यकता होती है, साथ ही साथ पानी की आवश्यकता होती है, हवा की आवश्यकता होती है और मिट्टी की आवश्यकता होती है। जब एक पौधे को मिट्टी में डाला जाता है और मिट्टी अगर सूखी होगी तो पौधा बढ़ेगा नहीं, इसलिए उसमें पानी की आवश्यकता होगी। अगर पानी है भी फिर भी अगर सूर्य के प्रकाश नहीं है फिर भी वो सड़ जाएगा, ठीक है, तो इसकी आवश्यकता होती है। और साथ में ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है, मतलब कि हवा की आवश्यकता होती है, ठीक है।
तो यहाँ ये हम देखते हैं कि यहाँ पर एक ऐसा सर्कल दिखाया गया है, एक ऐसा लाइफ साइकिल दिखाया गया है। तो कैसे एक बीज से एक पौधे का रूप धारण होता है, एक बीज जिसको ज़मीन में दफनाया गया वो कैसे एक ऐसे पौधे का रूप ले लेता है, वो दिखाया जाता जा, जा रहा है इस पोएम में। अगर इसके आंतरिक मीनिंग को हम समझने जाएं बच्चों, तो इसका आंतरिक मीनिंग आप लोग समझिए, रिलेट करिए और समझने की कोशिश करिए। तो इस पौधे के माध्यम से एजुकेटर, चूंकि हम पहले ही बोल चुका हूं कि क्या है, जो Kate Louise Brown राइटर जो हैं वो एक एजुकेटर हैं, और किसकी, बच्चों की, बच्चों को एजुकेट करते हैं, सिखाती है। तो उनका मकसद ये है कि वो बच्चों को इस दुनिया के बारे में नॉलेज के थ्रू समझाने की कोशिश करें, वो इस दुनिया से उस, उनको परिचित करवाएं। अगर आप अच्छे से पढ़ाई करिएगा, अच्छे से सब कुछ करते हैं पढ़ाई के साथ अपना काम, तो याद रखिए आपको इस दुनिया की जानकारी बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगी। जैसे एक बीज जो ज़मीन के अंदर जब तक दबा हुआ है तब तक उसमें कुछ नहीं है, लेकिन जैसे वो स्प्राउट होता है और वो बीज आगे निकल के बढ़ता है, ज़मीन से ऊपर आकर के एक पौधे का रूप लेता है। पौधा एक प्लांट बन, पौधा जो होता है वो एक ट्री, मतलब प्लांट, प्लांट जो है वो ट्री बन जाता है और ऐसे ही बड़े वृक्ष का निर्माण हो जाता है। तो उस तरह से बोला जा रहा है कि अगर बच्चों तुम लोग बड़े होना चाहते हो, बढ़ना चाहते हो और इस दुनिया को समझना चाहते हो, तो तुमको भी पढ़ने की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है। तुम पढ़ाई करो, नॉलेज गेन करो और अपने नॉलेज को ब्रॉडन करो, माने विस्तार करो, इसका, इसको और बढ़ाओ और इसको दुनिया में होने वाली हर एक चीज़ों को आसानी से समझ जाओगे इस तरह से आप। तो आपको ये पोएम कैसा लगा मुझे बताइए, इसके मीनिंग को आप समझ पाए कि नहीं ये भी मुझको बताइए कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं एक नई वीडियो में, टिल then take care, अपना ख्याल रखें, जय हिंद।